ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस एपिसोड को स्टार्ट करते हैं और जानेंगे हम सभी दीपावली पर dhan prapti के लिए पांच अचूक उपायों के बारे में। यानी कि इनमें से कोई एक उपाय भी आप अपनाते हैं तो आपको पूरे साल धन की कमी नहीं होगी। जी हाँ, laxmi prapti के लिए दीपावली पर कई लोग साधारण ज्योतिषीय तो कई लोग तांत्रिक उपाय करते हैं। हम आपको साधारण उपाय बता रहे हैं। सबसे पहले जानते हैं पीली कौड़ियों से कैसे आप माँ लक्ष्मी को मना सकते हैं। दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजन में पीली कौड़ियाँ रखें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और उनका आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। पूजा के बाद इन कौड़ियों को अपनी तिजोरी में रख लेना चाहिए। इसके अलावा दूसरा उपाय है झाड़ू की पूजा। धनतेरस पर झाड़ू खरीदें और इसी से घर की सफाई करें। इस झाड़ू को किसी भी आने वाले अतिथि की नज़र से छुपा करके रखें और बाद में उस झाड़ू की पूजा करके उसे किसी मंदिर में दान करके नई झाड़ू खरीद लाएं। इसके अलावा तीसरा उपाय है पीपल को दीपदान करें। जी हाँ, दिवाली की रात को पीपल के पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाएं। दीपक जला करके घर लौटते वक्त पीछे मुड़ करके ना देखें और ना ही रास्ते में किसी से वार्तालाप के लिए रुकें, सीधे घर आ जाएं, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। इसके अलावा चौथा उपाय है आपके लिए कमल का फूल का। जी हाँ, दीपावली की रात को किसी महालक्ष्मी के मंदिर में जा करके पांच कमल के फूल अर्पित करें और पांच दीपक जलाएं, जिससे कि माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के आपके घर को धन समृद्धि से भर देंगी। पांचवा उपाय है लघु नारियल। जी हाँ, लाल कपड़े में उन लघु नारियलों को लपेट करके तिजोरी में रख देना है आपको और दिवाली के दूसरे दिन किसी नदी या फिर तालाब में विसर्जित करने से लक्ष्मी जी लंबे समय तक आपके घर में निवास करती हैं। विसर्जित करने के बाद दूसरा लघु नारियल तिजोरी में रख सकते हैं आप। एकाक्षी नारियल को घर में रखने से धन लाभ होता है, साथ ही साथ कई प्रकार की समस्याएं स्वतः दूर हो जाती हैं, पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता है। तो इस प्रकार से दीपावली के दिन इनमें से कोई भी एक उपाय अपना करके आप अपने घर को सुदृढ़, स्वच्छ और माँ लक्ष्मी की कृपा वाला बना सकते हैं। यानी कि रोग, दुख और दरिद्रता का नाश करके लक्ष्मी जी धन का साथ में वैभव का भी आगमन कराती हैं। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक, शेयर एंड कमेंट का बहुत सारे लोगों को लाभ पहुंचा सकता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।